Good morning dear students, आज हमारा Computer का पीरियड है। Computer में चैप्टर 11 Internet, हम इसका हाफ पार्ट हमारी क्लास में कंप्लीट कर चुके थे। इसका जो रिमेनिंग पार्ट है वो हम कंप्लीट करेंगे। We have to read from here Microsoft Internet Explorer. क्या होता है माइक्रोसॉफ्ट Internet Explorer? ये एक सॉफ्टवेयर होता है, है ना, शेयरवेयर सॉफ्टवेयर होता है। Okay, this is a based on this is based on National Centre for Super Computing Application N C S A Mosaic and is distributed under a licensing agreement with Spyglass Incorporated. This is a spy, shareware software and can be downloaded from the internet. ये जो होता है माइक्रोसॉफ्ट Internet Explorer, ये नेशनल सेंटर है ना for super computing applications N C S A पर बेस्ड होता है, ठीक है। एंड जो भी लाइसेंसिंग एग्रीमेंट होते हैं किसके अंतर्गत, स्पाई ग्लास इनकॉर्पोरेटेड से, ठीक है, उनमें डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, ठीक है। ये एक शेयरवेयर सॉफ्टवेयर होता है और उसको Internet से हम क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, है ना। यदि आप किस पर क्लिक करते हो, आपके डेस्कटॉप पर Internet Explorer आइकन पर क्लिक करते हो तो इसकी ओपनिंग स्क्रीन आपको दिखाई देगी, है ना, डेस्कटॉप पर। इसमें इस सॉफ्टवेयर में क्या होता है, कई सारी थिंग्स दे के रखी है जो हम नीचे पढ़ेंगे। फर्स्ट है टाइटल बार। टाइटल बार यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, है ना, ये टाइटल बार होता है। ये एक लॉन्ग हॉरिजॉन्टल बार होता है जो क्या करता है, हमको सॉफ्टवेयर एंड डॉक्यूमेंट को शो करता है, डिस्प्ले करता है कि हम कौन सा सॉफ्टवेयर या डॉक्यूमेंट चला रहे हैं या यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। एंड ये और किस चीज़ में हेल्प करता है, और हम लोग देखें तो इसके जो राइट साइड होता है इसमें क्या होती है, minimise, maximise and close button होती है, ठीक है। ये होता है टाइटल बार। नेक्स्ट होता है मेन्यू बार। ये है मेन्यू बार, है ना। मेन्यू बार क्या दिखाता है हमको, कई सारे Internet Explorer के कई सारे मेन्यूज को शो करता है, ठीक है। इन मेन्यूज में क्या क्या रहता है, file, edit, view, favourite, tools, help, ये सब होते हैं, ठीक है। ये जो मेन्यूज होते हैं इनकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, सेटिंग कर सकते हैं, फाइल ओपन कर सकते हैं, फाइल को सेव कर सकते हैं, है ना, वेब पेज को प्रिंट कर सकते हैं, ये सब यूज होता है इनसे। नेक्स्ट होता है टूल बार। ये क्या कहलाता है हमारा, टूल बार कहलाता है, है ना। ये भी हॉरिजॉन्टल बार होता है और इसमें क्या होती है, सारी कंट्रोल बटन्स होती हैं जो जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, Internet पर नेविगेट कर सकते हो, ठीक है। कुछ जो होती है बटन वो कौन कौन सी होती है, forward, back, stop, refresh, controls, है ना, ये सब होती है। सर्च कंट्रोल बटन भी होती है जिससे हम स्पेसिफिक वेबसाइट जो होती है उसको सर्च कर सकते हैं, ओके। नेक्स्ट है लिंक्स, ये होता है, है ना। तो ये भी एक हॉरिजॉन्टल शेप्ड बार है। ये आपको किस चीज़ के लिए इनेबल करता है कि आप आपकी जो विंडो है, है ना, उसके लिए लिंक सेटअप कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट होता है स्क्रॉल बार। ये स्क्रॉल बार होता है, आप सबने भी देखा है, है ना। तो स्क्रॉल बार जो होता है ये कहाँ देखा जा सकता है आपकी स्क्रीन पर, राइट एंड बॉटम जो होता है विंडो का वहाँ पर, ठीक है। ये जो स्क्रॉल बार होता है इससे आप क्या कर सकते हो, विंडोज स्क्रीन जो होती है उस पर जो वेब पेज होते हैं आप उस पर नेविगेट कर सकते हो, ठीक है। आपको जिस साइड भी देखना हो आप इसको स्क्रॉल बार का यूज करके देख सकते हो। Drop down menu, whenever you click with your mouse pointer on the menu having down head arrow such as address box, mail tool, favorite tool, etc. on the Internet Explorer, you will see different options in its drop down menus. जब कभी भी आप क्या करते हो कि आपका जो माउस पॉइंटर है, है ना, उससे आप क्या करते हो, किसी भी मेन्यू पर क्लिक करते हो तो ड्रॉप डाउन या डाउन हेड एरो आपको दिखाई देता है, है ना। जैसे एड्रेस बॉक्स, ये सब कुछ हमको, हम क्या कर सकते हैं इससे, इस पर क्लिक करके आप क्या कर सकते हो, किसी पर भी क्लिक करोगे तो आपको क्या दिखेंगे, कई सारे ऑप्शंस दिखेंगे, है ना। इसके जो ड्रॉप डाउन मेन्यूज जो होते हैं, है ना, वो हमको दिखाई देंगे। In the menu bar also if you click on any of the menu a drop down menu appears on the screen. Menu bar में भी क्या होता है, यदि आप किस पर क्लिक करते हो, किसी भी मेन्यू पर क्लिक करते हो, है ना, तो एक ड्रॉप डाउन मेन्यू आपको स्क्रीन पर दिखाई देगा या अपीयर होगा। हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, जिसको एच टी एम एल भी कहा जाता है। The world wide web has changed the working style of millions of people in the world. World wide web जिसको डब्ल्यू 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 कहा जाता है, इसने क्या किया है, वर्ल्ड में मिलियन, है ना, मिलियंस ऑफ पीपल के जो वर्किंग स्टाइल है उसको चेंज कर दिया है। आजकल सब कुछ ऑनलाइन होता है, है ना। जो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज जिसको एच टी एम एल कहा जाता है, ये वेब का हार्ट होता है। एच टी एम एल एक लैंग्वेज होती है, है ना, जो कैसी होती है, लिखने में और समझने में ईजी होती है। ये जो लैंग्वेज होती है वो हाईली पोर्टेबल भी होती है, है ना। It is defined as the encoding system which is used for creating and formatting a web document. ये जो लैंग्वेज है इसको एक इनकोडिंग स्कीम के रूप में भी डिफाइंड किया गया है, जिसका यूज़ किस लिए किया जाता है, वेब डॉक्यूमेंट को क्रिएट करने के लिए एंड फॉर्मेट करने के लिए। Okay, now turn over the page. Next है web address. The addresses on the internet are a systematic way to identify people, computers and the internet resources. जो Internet पर जो एड्रेसेस होते हैं वो कैसे होते हैं, सिस्टमेटिक होते हैं, जिससे हम क्या करते हैं, ये क्या तरीके सिस्टमेटिक वे होता है जिससे लोगों को आइडेंटिफाई किया जा सकता है, कंप्यूटर्स को आइडेंटिफाई किया जा सकता है एंड Internet रिसोर्सेज को भी। जब कभी भी आप चाहते हो कि आप दूसरे कंप्यूटर से कनेक्ट हो, है ना, या उसके है ना, नेटवर्क पर दूसरे कंप्यूटर से कनेक्ट होना चाहते हैं, या सम इंफॉर्मेशन जो है वो ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उस Computer से, तो सबसे पहले आपको जिस Computer पर आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उसका एड्रेस या उस जिससे कनेक्ट होना चाहते हैं उसका एड्रेस होना या आपको पता होना ज़रूरी होता है। This is done by IP address system. ये किससे किया जाता है? आईपी एड्रेस सिस्टम से। That identifies a particular machine on a particular network. ये आईपी एड्रेस जो होता है वो पर्टिकुलर नेटवर्क पर पर्टिकुलर मशीन को क्या कर लेता है? आइडेंटिफाई कर लेता है। ठीक है, एड्रेसेस जो होते हैं वो हमेशा कैसे होते हैं? यूनिक होते हैं और कभी भी एक दूसरे से मैच नहीं होते। ठीक है, अलग-अलग होते हैं। ओके, इसको यूनिफॉर्म रिसोर्सेज रिसोर्स लोकेटर या यूआरएल भी कहा जाता है। ठीक है, जैसे ये आपको एक है ना, जैसे यहाँ पर दे के रखा है ये वेब एड्रेस है, किसका है ये? माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन का है ना। इससे अब और कुछ मैच नहीं होगा, दूसरा वेब एड्रेस अलग होगा, है ना। जैसे ये वाला दिया है तो ये ऑनलाइन स्टोर का दे के रखा है। ये वाला जो वेब एड्रेस दिया है ये किसका है? Ministry of information technology government of India का। ठीक है, नेक्स्ट है home page. This is the first hypertext document displayed when the user first connects to any website on the web browser. जब भी कोई यूजर मतलब फर्स्ट फर्स्टली या फर्स्ट कनेक्ट होता है किससे, किसी भी वेबसाइट से वेब सर्वर पर, तो ये फर्स्ट हाइपरटेक्स्ट डॉक्यूमेंट, ठीक है, तो ये शो होता है, है ना, ये होम पेज होता है। ठीक है, मतलब फर्स्ट हाई हाइपरटेक्स्ट जो डॉक्यूमेंट डिस्प्ले होता है वो होता है हमारा होम पेज, है ना। This is usually an index page of an organisation और इंफॉर्मेशन रिसोर्स। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन या इंफॉर्मेशन रिसोर्स जो होता है ना उसका इंडेक्स पेज भी ये होता है, है ना। The home page has the different link text, home page में डिफरेंट लिंक टेक्स्ट होते हैं which take the user to more levels of information on the same topic. Same topic पर हमको कई सारी इन्फॉर्मेशन तक ये ले जाता है। ठीक है, तो ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ। इसके आगे जो क्वेश्चन आंसर वगैरह है वो हम नेक्स्ट पीरियड में करेंगे। Have a nice day.